Hi everybody, this is Shalu here. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके thesociologicalimagination, thepersonalproblemandthepublicissue। दोस्तों तो यहाँ पे देखिए, इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपके इंट्रोडक्शन के बारे में बात करी थी कि हम इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ों को डिस्कस करेंगे। वहाँ पर हमने आपके फोर सजेशंस के बारे में बात करी थी और हमने वहाँ पे देखा था कि किस तरह से जो आपका इंडिविजुअल होता है और सोसाइटी होती है वो एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, यानी कि लिंक्ड हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सारे जो आपके समाजशास्त्री हैं यानी कि सोशोलॉजिस्ट है वो आपके काफ़ी सालों से यहाँ पे एक तरह से इस पॉइंट पर विचार विमर्श कर रहे हैं कि जो आपकी पर्सनल प्रॉब्लम होती है, ठीक है, जो पर्सनल प्रॉब्लम होती है वो किस तरह से एक पब्लिक इशू बन चुका होता है। तो यहाँ पे सी राइट मिल्स जी जो है वो यहाँ पे यही समझने की कोशिश कर रहे हैं how the personal and the public are related. ठीक है, तो यहाँ पे इन सारी बातों को आज हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से जो आपका पब्लिक है, ठीक है, पर्सनल प्रॉब्लम और पब्लिक किस तरह से जो इशू है वो रिलेटेड होता है। तो यहाँ पे इन्होंने एक एक्टिविटी दी है, ठीक है, तो ये आपको एक्टिविटी करना ज़रूरी थी कि ताकि जो आपकी जो थिंकिंग है, जो आपके सोचने की क्षमता है वो आपकी काफ़ी बढ़ेगी। तो यहाँ पे इन्होंने कहा है कि read the text from Miles carefully, then examine the visual and report below. तो यहाँ पे देखिए इन्होंने आपका एक टेक्स्ट दिया है और यहाँ पे देखिए एक हम इमेज दिखाते हैं आपको ताकि आपको क्लैरिटी हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए जैसे ये दो कपल हैं, ठीक है, ये होमलेस कपल हैं, तो ये आपके क्या हैं, शहर आए हुए हैं, गांव से आपके शहर आए और यहाँ पे इनके पास रहने के लिए घर नहीं है दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पे यही कह रहे हैं कि इनके पास ऐसा क्यों है, आपको क्या रीज़न है। ठीक है, यहाँ पे यही बता रहे हैं कि क्या कारण है कि इनके पास घर नहीं है। तो यहाँ पे देखिए हम लोग इनके कारण को समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देखिए अगर कोई भी पर्सन होगा तो वो यहाँ पे नॉर्मली थिंकिंग रखेगा कि देखिए जो आपके कपल हैं उनके पास पैसे नहीं हैं, ठीक है, वो गरीब हैं, इस वजह से वो आपके रोड के किनारे रह रहे हैं। तो यहाँ पे यही कह रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे हमको बताना है यहाँ पे कि इसके कॉजेज़ क्या हैं होमलेसनेस के। अब देखिए हम लोग थोड़ी सी इसमें आपकी जानकारी देख लेते हैं। पहले इन्होंने एग्जाम्पल क्या दे रखा है, एम्प्लॉयमेंट पॉसिबिलिटी हो सकती है या फिर sorry rural to urban migration हो सकता है। अब देखिए हम आपको बता रहे हैं, जैसे देखिए एग्जाम्पल के थ्रू मैं समझाती हूँ। देखिए जैसे ये विलेज है, ठीक है, वी से हमारा विलेज हो गया, सी से हमारी सिटी हो गई, ठीक है। अब देखिए कोई जो आपका विलेज से पर्सन है वो आपका शहर की ओर जब पलायन करता है, शहर की ओर जाता है, तो उसके दिमाग में क्या-क्या सोच लेकर के वो जाता है। यहाँ पे देखिए जो शहर होता है वो आपके बहुत सारे सपनों से भरा होता है। यहाँ पे आपको बहुत सारे अवसर मिलते हैं चीज़ों को करने के लिए, यहाँ पे आपको रोज़गार मिलेगा शहरों में, ठीक है, यहाँ पे आपको प्रॉफिट मिलेगा, आपको बेहतर जीवन मिलेगा। यहाँ पे आपके जो बच्चे हैं वो आपके बहुत ही एक स्तर की अच्छी शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। और जो यहाँ पे संभावना है, कोई भी चीज़ आप तलाश करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पे ये आपके गांव से लोग हैं वो आपके शहर की ओर आते हैं। तो यहाँ पे देखिए फिर भी क्या होता है यहाँ पे, लेकिन वो जिस उम्मीद से यहाँ पे शहर की ओर आते हैं वो यहाँ पे जैसा सोचते हैं वैसा उनको नहीं मिलता जिसका उन्होंने सपना देखा होता है। तो फिर क्या होता है कि वो अपने बच्चों के लिए, ठीक है, यहाँ पे बच्चों के लिए वो क्या करते हैं, कि कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते एक तरह से कि चलो हमारे बच्चे जो बेहतर अवसर यहाँ पे मिलेंगे तो वो किस तरह से अपना गुजारा बसारा कर लेते और इस तरह से वो अपना रोड के किनारे रहेंगे या फिर किसी झोपड़ी पट्टी में रह लेंगे जाके, मतलब झोपड़ी बना करके रह लेंगे। तो वो ऐसा इसलिए करते हैं कि उनके जो बच्चे हैं ताकि उन्होंने जो चीज़ सफ़र करी है वो चीज़ उनके बच्चे सफ़र ना करें। तो ये एक रीज़न हो सकता है। पहला क्या हो गया, एम्प्लॉयमेंट का पॉसिबिलिटी हो गया, और यहाँ पे जो रूरल से अर्बन की ओर माइग्रेशन हुआ, मैं ये दो पॉइंट समझा रही हूँ तो उसको बहुत ही अच्छे तरीके से समझिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये रीज़न हो सकते हैं कि वो अपने बच्चों के लिए या फिर जो बेहतर रोज़गार है उसके लिए आपके शहर की ओर आते हैं। अब देखिए कोई पर्सन होगा तो वो यही सोचेगा ना, जो नॉर्मली हम लोग कॉमन सेंस में हैं, जो लोग सोशियोलॉजी नहीं पढ़ते हैं तो वो लोग सोचेंगे कि इनके पास पैसे नहीं है इसलिए लोग ऐसा कर रहे हैं। पर नहीं, अगर आप सोशियोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से सोचेंगे तो इसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। अब दूसरा यहाँ पे क्या रीज़न हो सकता है मैं आपको थोड़ा बता रही हूँ कि देखिए अगर जो यहाँ पे विलेज के लोग हैं, ठीक है, यहाँ पे ये मूव ना करें, ठीक है, क्योंकि देखिए जो आपके शहर में जो भी आपकी मतलब कि जो फैसिलिटी अगर वो आपकी गांव में प्रोवाइड कराई जाएगी, गांव में अगर उसको प्रोवाइड किया जाएगा तो क्या हो जाएगा, जो आपके शहर गांव के लोग हैं वो शहर की ओर नहीं आएंगे। यहाँ पे अगर आपको हेल्थ के इशू मतलब कि जो हेल्थ की फैसिलिटी वो दी जाए, बेहतर यहाँ पे एजुकेशन दी जाए, ठीक है, लाइट का व्यवस्था हो, पानी व्यवस्था हो, तो यहाँ पे जो गाँव के लोग हैं वो शहर की ओर नहीं आएंगे, ऐसा नहीं होगा। तो यहाँ पे यही बात करी गई। तो ये सारी आप इस चीज़ को रोक सकते हो। कब रोक सकते हो, जब आपके पास यहाँ पे आप इस तरह की फैसिलिटी जो है वो आपके गांव में प्रोवाइड कराना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारे बहुत सारे जो राज्य हैं यानी कि जो स्टेट हैं, ठीक है, यहाँ पे इन्होंने इसको कंसीडर किया और यहाँ पे इन्होंने फिर एक आपका एक तरह से शुरुआत करी, एक मुहिम चलाई जिसमें आपके जो इंदिरा आवास योजना है, क्या इंदिरा आवास योजना है, उसके लिए यहाँ पे इन्होंने ठोस कदम उठाने की इनको आवश्यकता हुई। और इन्होंने यहाँ पे तब सोचा कि ये आपका देखिए पब्लिक इशू, पर्सनल इशू नहीं, ये आपका क्या पब्लिक इशू है। मैंने आपको बताया था कि जो देखिए अगर एक इंसान के पास घर नहीं है, ठीक है, तो वो क्या है, उसकी पर्सनल प्रॉब्लम है। लेकिन आप देखते होंगे कि आप जब रोड से निकलते होंगे तब आप देखते होंगे लाइन से सबके घर बने हुए हैं, ठीक है, लाइन से सबको मतलब कि झोपड़ी में रह रहा है, सड़कों के किनारे वो कैसे भी मतलब कि चारपाई डाल के सो रहे हैं। तो ऐसा मतलब कि क्या है, अब ये हमारा पर्सनल इशू थोड़ी ना बना है, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा पब्लिक इशू हो गया है। तो यहाँ पे इन्होंने उसके लिए क्या किया, आपकी इंदिरा आवास योजना को यहाँ पे इन्होंने शुरू किया। अब देखिए इनका मकसद यहाँ पे यही था कि इस योजना को शुरू करने का, जो भी आपके गरीब लोग हैं, ठीक है, जिनके पास घर नहीं, तो उनके लिए यहाँ पे मुफ्त में आपके घर को प्रोवाइड किया जाए। तो यहाँ पे इस आपकी जो योजना उसका यही मकसद था। उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पे देखिए जो आपकी सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन है, enables to grasp history and biography the relation between two within society. दोस्तों तो यहाँ पर इसका मतलब यही है कि जब भी आप किसी इतिहास के बारे में पढ़ते, किसी की बायोग्राफी पढ़ते, तो वहाँ पे आप उसके जो समाज होता है, ठीक है, उसमें किस तरह का समाज चल रहा था, तो उसके बारे में आप थोड़ी सी बात करते हैं कि किस तरह से वहाँ पे चीज़ें चल रही थी, तब आपको बेहतर उसकी जो हिस्ट्री है वो समझ में आती। उसके बाद यहाँ पे जो चीज़ें लिखी हैं वो यहाँ पे यही लिखी हैं देखिए जब भी आप देखिए किसी के घर में अगर कोई प्रॉब्लम होती है, जब भी किसी की कोई व्यक्तिगत समस्या होती है या उसके आसपास के जो लोग होते हैं ना उनमें अगर कोई रिलेशंस में प्रॉब्लम होती है तब वो क्या करते हैं, तब वो यहाँ पे आपके आपस में बैठ करके लोग चार बातें करके वहाँ पे कॉन्वर्सेशन करके आपकी बात को सुलझा लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वही चीज़ लिखी हुई है कि वो लोग आपस में बातचीत करके चीज़ों को सुलझा लेते हैं। तो यहाँ पे ये इनका क्या हो गया, आपका पर्सनल मैटर हो गया। अब देखिए आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि क्या आपका पर्सनल मैटर होता है और क्या आपका पब्लिक इशू होता है। अब देखिए जैसे हम लोग एक बहुत ही बेहतर एग्जाम्पल ले सकते हैं डोमेस्टिक वायलेंस का, ठीक है। डोमेस्टिक वायलेंस का हम लोग यहाँ पे एग्जाम्पल ले सकते हैं। अगर देखिए बहुत सारे लोग बोलते हैं अगर किसी के घर में लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो यहाँ पे कहते हैं कि चलो उनके घर का मैटर है, हम लोग इसमें इन्वॉल्व नहीं होते हैं, ठीक है। पर अगर, ठीक है, पर अगर यहाँ पे एक दिन हुआ है चलिए कोई बात नहीं, पर यहाँ पे देखिए अगर ये चीज़ें रोज़ हो रही हैं, ठीक है, तो यहाँ पे फिर ये इनके घर का मुद्दा नहीं बना है, ठीक है। फिर ये क्या हो गया, आपका पब्लिक इशू है, क्योंकि आपकी अगर रोज़ चीज़ें हो रही आपके सोसाइटी को भी वो असर करता है। तो यहाँ पे फिर आपको लोगों को यहाँ पे आगे आकर के यहाँ पे इसके खिलाफ बोलना चाहिए और यहाँ पे कदम उठाने चाहिए। ये नहीं कहना चाहिए कि इनके घर का मैटर है और ये खुद सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पे क्योंकि इसमें क्या होता है कि आपकी सोसाइटी तो सफ़र कर रही है, उसके साथ साथ जिस पर्सन के साथ हो रहा है तो वो भी सफ़र कर रहा है। तो यहाँ पे हमें ये समझना पड़ेगा कि क्या आपका पब्लिक इशू होता है और क्या पर्सनल इशू होता है। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने बात करी है, एक सेकेंड, हाँ, तो यहाँ पे इन्होंने बात करी the facts of contemporary history. यहाँ पे देखिए इन्होंने कहा था also facts about success and failure of individual man and women. तो यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे बात करेंगे इंडस्ट्रियलाइजेशन की, ठीक है, यहाँ पे बात करेंगे इंडस्ट्रियलाइजेशन की। जब भी देखिए किसी समाज का आपका औद्योगिकरण होता है तो वहाँ पे देखिए जैसे अगर यहाँ पे जैसे फैक्ट्री लगाई गई, अब यहाँ पे जो आसपास के लोग थे वो यहाँ पे अगर किसानी कर रहे थे तो यहाँ पे जो एक किसान था वो क्या होगा, एक श्रमिक बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका पीजेंट है वो आपका बन जाएगा क्या, वर्कर। और यहाँ पे जो आपका देखिए एक सामान था, ठीक है, वो यानी कि जो फ्यूडल लॉर्ड है वो आपका समाप्त हो जाएगा, या वो आपका क्या बन जाएगा, आपका व्यवसायी बन जाएगा, यानी कि बिजनेसमैन बन जाएगा। उसके बाद देखिए अब यहाँ पे जैसे कैपिटलिज्म में क्या होता है कि अगर आपका एक क्लास उठता है, यानी कि एक कोई वर्ग है वो आपका उठ रहा है और दूसरा वर्ग क्या होगा, नीचे हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, कैपिटलिज्म में क्या होता है कि देखिए जो आपके बहुत ही जैसे देखिए इंडिया में कैसा है कि देखिए बहुत सारे जो अमीर लोग हैं वो दिन पर दिन अमीर होते जा रहे हैं और जो गरीब है वो गरीब होता जा रहा है। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि देखिए जो आपका गरीब लोग है वो सिर्फ उनके पास इतना पैसा है कि वो सिर्फ अपना गुजारा बसारा कर रहे हैं, अपने लिए दो वक्त की रोटी देख रहे हैं, ठीक है। और जो आपका अमीर है अगर उसके पास आज मतलब कि अगर दस हज़ार हैं, ठीक है, जैसे छोटा एग्जाम्पल लेते हैं, दस हज़ार है तो कल उसके पास बीस हज़ार हो जाएंगे, फिर आपके एक लाख हो जाएगा। तो यहाँ पे ये आपको समझना ज़रूरी है कि उसके यहाँ पर पैसे क्या हैं, बढ़ते जा रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं, लेकिन जो आपका गरीब है उसको यहाँ पे दो वक्त की रोटी के लिए भी बहुत ही मुश्किल हो रहा है। तो यहाँ पे यही कहा गया कि देखिए एक जो वर्ग है, यानी कि जो आपका यहाँ पे ये लाइन लिखी है व्हेन क्लासेस राइज और फॉल, यहाँ पे एक जो वर्ग है वो आपका उठता है और दूसरा जो वर्ग है वो आपका गिरता है। और यहाँ पे देखिए जैसे लिखा है कि एक व्यक्ति के पास यहाँ पे रोज़गार उसको मिलता है और दूसरा यहाँ पे क्या होता है, बेरोज़गार हो जाता है, यानी कि एक को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा और दूसरे को क्या मिलेगा, अनएम्प्लॉयमेंट हो जाएगा उसका। ये चीज़ें हम आगे देखेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए जो रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट होता है वो भी आपका ऊपर नीचे होता रहता है। तो जैसे आप सेंसेक्स में देखते होंगे यहाँ पे देखिए, ठीक है, तो वहाँ पे कैसा होता है कि आपका उछाल आया, ठीक है, तो उसका मतलब कि उस जो उसका वो होता है हिम्मत होती है वो बढ़ जाती है, चलो उसकी खुशी होती है। फिर गिरावट में जैसे कि उसमें जो बिजनेस में उसने पैसा लगाया, अगर उसमें क्या होता है उसके रेट गिर जाते हैं तो उसमें भी उसको प्रॉब्लम होती। तो यहाँ पे यही बात करी गई है। उसके बाद देखिए यहाँ पे कहा गया है कि व्हेन वॉर हैपन्स, अगर कहीं पर आपके युद्ध होता है, ठीक है, यहाँ पर कहीं पे युद्ध होता है तो जो इंश्योरेंस सेल्समैन है वो आपका एक क्या बन जाता है, रॉकेट लॉन्चर बन जाता है। कैसे बन जाता है, यहाँ पे देखिए अब अगर कहीं पर युद्ध हो रहा है तो यहाँ पे सब लोग उसमें पार्टिसिपेट करेंगे ना, ठीक है, वहाँ की जो जनता होगी वो पार्टिसिपेट करेगी। अभी जो हमारा सेल्समैन था वो क्या बन गया, एक रॉकेट लॉन्चर बन गया। और यहाँ पे देखिए अगर कोई पर्सन है, ठीक है, वो युद्ध में जा रहा है तो उसकी क्या है, पत्नी जो है वो आपकी अकेली रह जाती है, ठीक है। अगर उस पत्नी का जो मतलब उन कपल का बच्चा था तो वो भी क्या होगा, वो अपने बिना पिता के, ठीक है, एक बालक जो है वो पिता के बगैर बड़ा होता है। और यहाँ पे देखिए यही बात करी गई है कि जो आपका समाज है, ठीक है, जो आपका समाज है वो आपके देखिए एक व्यक्ति की ज़िंदगी होती है, ठीक है, यहाँ पे लिखा है either the life of individual not the history of a society can be understood without understanding both। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि एक जो व्यक्ति की ज़िंदगी होती है और जो एक समाज का इतिहास होता है, अगर हमें दोनों को मतलब कि अगर हम जानेंगे नहीं तो हम उसको समझ नहीं सकते हैं। तो यहाँ पे मायस ने फिफ्टीन नाइनटीन सॉरी यहाँ पे नाइनटीन फिफ्टी नाइन है, ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने ये बात कही थी। तो यहाँ पे आपको उम्मीद है कि यहाँ पे आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। उसके बाद जो हम लोगों ने यहाँ पे इंदिरा आवास योजना है वो यहाँ पे यही दे रखी कि यहाँ पे इन्होंने एक आपकी स्कीम को शुरू करा था, द इंदिरा आवास योजना। तो यहाँ पे कब शुरू करी गई थी, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में आपके इस ये शुरू करी गई थी। ये आपकी मेजर स्कीम थी जो कि आपके government ministry of rural development के द्वारा और यहाँ पे housing and urban development corporation के द्वारा इसको शुरू किया गया था। यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो आपके गरीब लोग हैं, ठीक है, जो आपके होमलेस लोग हैं, जिनके पास रहने के लिए घर नहीं है, तो वो यहाँ पे इनको आपके मुफ्त में जो है आवास यहाँ पे मुहैया कराना है। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे सोच सकते हैं कि किस तरह से ये आपका जो पर्सनल इशू था वो पर्सनल इशू ना बन करके क्या हो गया, आपका पब्लिक इशू बन चुका है। तो उम्मीद है कि आपको अब यहाँ पे क्लैरिटी हो गई होगी कि आपका क्या पर्सनल इशू होता है, क्या आपका पब्लिक इशू होता है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको कुछ सीखने को मिला होगा आज के इस वीडियो में। तो यहाँ पे आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या चीज़ यहाँ पे समझ में नहीं आई है।
कोई भी डाउट या क्वेरी होता है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों, कीप लर्निंग।